वेणु जैसे लोग अधम श्रेणी में गिने जाते हैं। स्वयं इनसे कोई देह का मैल मांग ले तो वो पूछ देंगे कि इससे हिंदुओं को फायदा तो नहीं हो जाएगा। जवाब हाँ रहने पर हथेली पर मसल कर अपना मैल खा सकते हैं। नमस्कार, मैं अजीत और आप देख रहे हैं OpIndia. द वायर के चतुर चंपू फाउंडिंग एडिटर एम के वेणु ने कल कुछ सारगर्भित ट्वीट रचे। उन्होंने अपने सुभाषित शब्दों के माध्यम से कहा कि हिंदुओं के मंदिरों ने करीब पच्चीस हजार टन सोने को जकड़ रखा है, जिसका कुल मूल्य 1.4 ट्रिलियन डॉलर है। साथ ही प्रधानमंत्री मोदी को लगभग ललकारते हुए सूक्ति रची कि अगर उनमें राजनीतिक इच्छा शक्ति है तो वो ये सोना निकलवा कर रिजर्व बैंक को दिलवा दें ताकि इसके बदले वो रुपये प्रिंट कर सकें। वेणु जैसे घाघ नराधमों के साथ समस्या यह है कि इन्हें और इनके लिब्रांडू गिरोह को हमेशा यह लगता रहता है कि हिंदुओं के मंदिर इनके एकदम असली वाले निजी बापों की संपत्ति हैं, जबकि मुसलमानों के मस्जिदों, वक्फ या ईसाइयों के चर्चों पर तो सिर्फ उन्हीं का अधिकार है, इस मजहब से उनका वास्ता है। इसलिए हर आपातकालीन स्थिति में इन्हें घूम फिर कर मंदिरों पर सवाल करना ही है। क्या वायर के वेणु के दिमागी तार हिले हुए हैं जो उसे सिर्फ मंदिर ही अभी दिख रहा है क्योंकि वहां सोना है? मुसलमानों की कमाई का दस प्रतिशत जकात कहाँ है? जब एक मजहब में कमाई का एक हिस्सा सिर्फ दान और मदद के लिए ही है तो फिर मस्जिदों से वही अपील क्यों नहीं की जा रही? यहाँ मुसलमान योगी सरकार को अपने मस्जिद का लाउड स्पीकर तक देने को तैयार नहीं कि सरकार किसानों की योजनाएं वहां से बता सके, और हिंदुओं से उनके घर और मंदिर का सोना मांगा जा रहा है। हर बार मस्जिद ऐसे समयों पर चर्चा से गायब क्यों कर दिया जाता है? भयंकर बाढ़ में एक मस्जिद जब अपने दरवाजे खोलता है तो बाकायदा उसकी पूरी फोटोग्राफी होती है और ऐसे दिखाया जाता है कि मानवता अगर बची है तो बस इस्लाम और मस्जिद में, जबकि यही काम भारत का हर मंदिर, हर आश्रम हर दिन करता है। कभी सुना है कि बनारस में कोई बांग्लादेशी रिक्शा वाले को फलां आश्रम के भंडारे में बैठने नहीं दिया गया? ऐसे आश्रमों में बिना जाति मजहब रंग रूप देखे लाखों को भोजन दिया जाता है। हर दिन लाखों लोगों के दो समय के भोजन का प्रबंध तो ये मंदिर और आश्रम हर जिले में करते ही हैं। साथ ही कोरोना के समय में अनगिनत छोटे बड़े मंदिरों ने अपने स्तर से सरकार की आर्थिक मदद की। इसके उलट कितनी बार सुना है कि मस्जिदों में लोगों को भोजन कराया जाता है? कितनी बार चर्चों के बारे में सुना है कि वहाँ रोज खाना बट रहा है? गुरुद्वारे और मंदिर हर दिन ये काम अपने पैसों से करते हैं जो वहाँ जाने वाले सिख और हिंदू दान स्वरूप देते हैं। इसके ऊपर एक बात और कि चर्च और मस्जिदों की फंडिंग पर उन्हें मिलने वाले चंदे पर सरकार का कोई नियंत्रण नहीं होता। मस्जिदें या तो वक्फ की संपत्ति मानी जाती है या इलाके के मुसलमानों की। इसके उलट मंदिरों में मिलने वाले दान आदि को कैसे और कहाँ खर्च करना है, इस पर प्रशासन और सरकार निर्णय लेती है। आपको यह जानकर भी आश्चर्य होगा कि एक तरह से मंदिरों की आमदनी से मस्जिदों के इमामों की तनख्वाह और मदरसों की छात्रवृत्तियां जाती हैं। जब मस्जिदों के पैसे सरकारों को नहीं जाते तो उनसे जुड़े लोगों का सरकारी वेतन कहाँ से आता है? हम सब ने खबरें सुनी हैं कि फलां स्कूल में मेहंदी लगाने पर प्रतिबंध है, फलां जगह पर तिलक लगाने पर सजा मिली बच्चे को, फलां स्कूल में हाथ का कलावा जो है खुलवा दिया गया।
यह भी बात छुपी नहीं है कि सत्तर के दशक से मस्जिदों की फंडिंग मिडिल ईस्ट के मुसलमान देश करते रहे। गरीब से गरीब गाँव में आप मस्जिदों की इमारतें देख लीजिए, इनका सारा ज़कात अपने लिए, लेकिन हाँ, जब आपात स्थिति दिखे तो मंदिरों का सोना चाहिए ताकि अर्थव्यवस्था पटरी पर आ जाए। सौभाग्य यह है कि हिंदुओं के मंदिर वो भी करेंगे। अगर सोना पिघलाने की ज़रूरत पड़े तो किसी वेणु के कहने की नौबत नहीं आएगी, लेकिन यहाँ समस्या वेणु जैसे दुरात्माओं से है। हिंदुओं के मंदिरों की दान पेटी का उद्देश्य समाज सेवा ही है, और हाँ, समाज सेवा मतलब समाज की सेवा, न कि जिहाद के नाम पे देह में बम बांधकर फट जाना, और ना ही समाज सेवा का मतलब है दूसरे मजहब के लोगों को चावल की थैलियों के नाम पर ठग कर जो है कन्वर्ट कराना। मंदिरों के पैसों पर सरकार और प्रशासन का नियंत्रण होता है और उस पैसे से एक्सक्लूसिवली सिर्फ हिंदुओं के उत्थान का ही कार्य नहीं होता। ये जो हमेशा 20 करोड़ की धमकी देते हैं मुसलमान नेता, वो अपनी इस जनसंख्या की ताकत से कभी ये भी कह दें कि 20 करोड़ मुसलमान अगर 5-5 रुपये भी दे दें तो 100 करोड़ हो जाए। कभी ऐसा सुना है? नहीं। उस 20 करोड़ की याद बस तब आती है जब इन्हें 100 करोड़ हिंदुओं को निपटाने के ख्याल आते हैं। हिंदुओं के मंदिरों से जुड़ी कुछ खबरें आपने पढ़ी होंगी, फिर भी एक बार कोविड 19 की इस लड़ाई में उनके योगदान को याद दिलाना आवश्यक है। शिरडी सनातन ट्रस्ट ने इक्यावन करोड़ रुपए दिए, मनसा देवी मंदिर पंचकुला ने 10 करोड़, पटना महावीर मंदिर, बोधगया का मंदिर, सोमनाथ अंबाजी मंदिरों की तरफ से एक एक करोड़ का दान दिया गया। झंडे वाला मंदिर दिल्ली तीस हजार लोगों को हर दिन वहाँ पे भोजन कराया जा रहा है। गोरखनाथ मंदिर जो है 200 लोगों को भोजन कराता है, 300 अस्पताल के बेड्स दिए, 10 वेंटिलेटर की मदद के साथ हजारों मास्क और सैनिटाइजर बांट रहा है। गुजरात भर में फैले सात स्वामीनारायण मंदिरों ने कुल मिलाकर एक दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए के सहयोग के साथ 500 बेड का भी इंतजाम किया। कांची ट्रस्ट ने 40 लाख रुपए दिए, वैष्णो देवी ट्रस्ट के कर्मचारियों ने एक एक दिन की सैलरी दी और 600 बिस्तरों का आइसोलेशन वार्ड दिया। देवस्थानम ट्रस्ट कोल्हापुर ने 2 करोड़ की राशि से सहायता की। महामाया मंदिर ट्रस्ट ने भी अपने स्तर से 6 लाख से ज़्यादा का योगदान दिया। मन्नारगुड़ी जी आर स्वामी मठ 200 लोगों को भोजन हर दिन उपलब्ध करवा रहा। उसी तरह रानी सती मंदिर ने 200 बेड का आइसोलेशन वार्ड सहयोग हेतु उपलब्ध कराया। कहीं से खबर आई कि दो पुजारी हैं, उन्होंने हर दिन अपनी क्षमता के हिसाब से गरीबों के भोजन का जिम्मा उठाया, स्वयं खाना बनाते हैं, बांटते हैं गरीबों में। पतंजलि ट्रस्ट 25 करोड़ की राशि प्रदान की तथा 1500 लोगों की क्षमता वाले आइसोलेशन वार्ड की व्यवस्था की। साथ ही ये लिबरल गिरोह जिन उद्योगपतियों को कोसते रहते हैं, उन्होंने सैकड़ों करोड़ रुपये सामग्रियों और सुविधाओं से सरकार की मदद की है, जिनकी बात ये लोग कभी नहीं करते। आरएसएस के संगठन सेवा भारती के ढाई लाख वॉलंटियर्स हर दिन लाखों फूड पैकेट्स बांट रहे हैं। द वायर की अगर बात करें तो इसका फाउंडिंग एडिटर है एम के वेणु, जो कि कई करोड़ के बजट से चलता है। इस संस्था ने एक पैसा दान नहीं दिया है, जबकि इनसे कहीं छोटी संस्था OpIndia ने एक लाख रुपए अपने स्तर से दिया है। साथ ही उनके एडिटर्स एवं अन्य कर्मचारियों ने निजी तौर पर छोटी-छोटी राशि सरकार के सहयोगार्थ दी है।
आपने कितनी खबरें पढ़ी हैं जहां आपको किसी मस्जिद या चर्च ने मुफ्त भोजन की व्यवस्था की हो? क्या आपने सुना है कि मस्जिदों ने सामूहिक तौर पर तय किया कि अगर आवश्यकता पड़े तो इलाके का हर मस्जिद रोगियों के आइसोलेशन वार्ड के रूप में काम में लाया जा सकता है? यहाँ एक मस्जिद ऐसा करेगा और उसको पूरा गिरोह ऐसे दिखाएगा जैसे भारत ही नहीं दुनिया के हर मस्जिद में वेंटिलेटर लगाकर रोगियों को संभाला हुआ है, वरना दुनिया तो मिट्टी में मिल जाती। आपने देखा होगा कि एक तबलीगी ने प्लाज्मा डोनेट करने का फोटो जो है ट्वीट किया और उसी को 40-50 लोगों ने लगातार सिर्फ एक फोटो को लगातार ट्वीट किया। इस तरह से माहौल बनाया जाता है। पूरे कोरोना काल में हमने मस्जिदों के बारे में क्या सुना? हमने भारत के लगभग 30% कोरोना मरीज इन्हीं मस्जिदों मरकज़ों के कारण पाए। मस्जिदों में लॉकडाउन के बावजूद लोग पाए गए। मस्जिदों के मुल्लों ने कैमरे पर और माइकों में बोला है कि डॉक्टर तुम्हें ठीक नहीं कर पाएंगे, अल्लाह करेगा। प्रशासनिक अधिकारी समझाने गए तो मुल्ला बोल रहा है कि वो तो मस्जिद खुला रखेगा और किसी को आने से मना नहीं कर सकता। मस्जिदों से पत्थरबाजी हुई है, मधुबनी में गोली चली है, ये सब कोरोना के लिए लोगों को खोजने गई टीमों पर हमला हुआ है। तो मस्जिदों का तो ये योगदान है पूरे कोरोना वॉर में। क्या मुसलमान नेताओं ने मुसलमानों को भटकाया नहीं है कहकर कि कोरोना वाली नर्स तुम्हें सुई अगर देगी तो नपुंसक हो जाओगे? कोरोना के इस आपातकाल में तबलीगी मुसलमानों का योगदान तो याद रखा ही जाएगा। उनके थूक, पेशाब, विष्ठा के योगदान को कैसे भूलेगा हिंदुस्तान? कदाचित यही कारण है कि अगले ट्वीट में एम के वेणु ये लिखना चाह रहे होंगे कि तबलीगियों के पास विष्ठा और थूक का भंडार है, उससे वैक्सीन बनाया जा सकता है, उसकी हलाल पद्धति शायद इस्लामी साइंसदान विकसित कर रहे होंगे कहीं फिलिस्तीन में। क्या यह बात किसी से छुपी हुई है कि जिहादी और हलाल इकोनॉमी किस स्तर की है? सोना तो वेणु के हिसाब से भी 1.4 ट्रिलियन डॉलर पर ख़त्म हो जाता है, लेकिन हलाल इकोनॉमी अपने आप में 2 ट्रिलियन डॉलर की है। और जिहाद का हम पता नहीं लगा सकते क्योंकि मुसलमानों का जकात जिहाद में कितना जाता है इसका कोई हिसाब किताब नहीं है। जिहाद के अलावा आतंक की फंडिंग में क्या कुछ मुसलमानों का योगदान नहीं है? बात यह है कि प्राथमिकताएं हिली हुई हैं। मंदिर भूखों को भोजन कराता है, मस्जिद मुसलमानों के नमाज की जगह है। मंदिर दान के पैसे सरकार को देता है, मस्जिद मुसलमानों के नमाज की जगह है। मंदिर आइसोलेशन वार्ड उपलब्ध करवाता है, मस्जिद मुसलमानों के नमाज की जगह है। मंदिर अपने दान की राशि सरकार के नियंत्रण में खर्च करता है, मस्जिद मुसलमानों के नमाज की जगह है। वेणु को बैठकर यह भी शोध करना चाहिए कि वक्फ बोर्ड की संपत्ति कितनी है इस देश में। वो तो फाइनेंशियल एक्सप्रेस का मैनेजिंग एडिटर रह चुका है, उसको पता करना चाहिए कि देवबंदियों की कुल संपत्ति संसाधन का ब्यौरा कितना है। पता करके तब लिखना चाहिए कि ये पैसा मुसलमानों को पीएम केयर्स फंड में दे देना चाहिए। और जब वेणु ये लिख देगा, उसके अगले दिन अपने घर में बैठकर वो पत्थर गिन रहा होगा।
वक्फ के पास हर बड़े शहर की प्राइम लोकेशन पर दसियों एकड़ ज़मीन है। जक़ात का अथाह पैसा है, वो सब कहाँ जा रहा है? मस्जिदें जक़ात के पैसों को समाज की मदद के लिए क्यों नहीं खर्च कर रही? वो क्यों जक़ात को सीधे प्रधानमंत्री के फंड के लिए नहीं देना चाह रहे? सिर्फ इसलिए कि भारत दारुल इस्लाम नहीं दारुल हर्ब है, काफिर सत्ता में है, तो समाज की बेहतरी के लिए मस्जिद का जक़ात का पैसा जो है मस्जिद नहीं देगा, मजहब देखेगा। लेकिन जो मंदिर वैसे ही भंडारा और लंगर चलाते हैं, जिस पर सरकारों का ही नियंत्रण होता है, वो अब सोना भी निकाल के देते। मुसलमान तो कहते हैं ना कि ताजमहल हमारा है, कुतुब मीनार हमारा है, तो ऐसा करो कि वक्फ की तमाम ऐसी संपत्तियों को बेच दो और पैसा जो है लड़ाई के लिए लगा दो, किसी को बुरा नहीं लगेगा, कोई उद्योगपति खरीद भी लेगा। बात मंशा की है, सोच की, कलुषित कालिमा की है। वेणु जैसे लोग अधम श्रेणी में गिने जाते हैं। वेणु जैसे लोग सेलेक्टिव बातें करते हैं। स्वयं इनसे कोई देह का मैल मांग ले तो वो पूछ देंगे कि इससे हिंदुओं को फायदा तो नहीं हो जाएगा। जवाब हाँ रहने पर हथेली पर मसल कर अपना मैल खा सकते हैं ये। इसलिए जब इनके स्थान विशेष में समस्या होती है, मीठा मीठा दर्द उठता है, तो इन्हें हिंदुओं के मंदिर और उसके भीतर का सोना याद आता है। जैसा कि मैंने ऊपर भी कहा कि आवश्यकता पड़ी तो सरकार को बोलना नहीं होगा कि मंदिर अपने दान पात्र खोले, मंदिरों के पुजारी स्वयं ही वो बात बोलेंगे। मौलाना साद और किसी स्वामी जी में फ़र्क यही है कि मुल्ले साद को लगता है कि कोरोना के समय में मस्जिदों में आने से कोरोना चला जाएगा और इस चक्कर में पूरे देश में कोरोना तबलीगियों के साथ वहाँ पहुँचता है। वहीं मंदिर के पुजारी गेट बंद करके घोषणा करते हैं कि रामनवमी और दुर्गा पाठ अपने घरों से कीजिए, इधर बिल्कुल मत आइए। क्योंकि किसी एक को भले लगता हो कि पूरी दुनिया का ज्ञान, इतिहास, वर्तमान और भविष्य एक ही किताब में है, लेकिन बाकी लोग दूसरी किताबें पढ़ते हैं, कॉमन सेंस का भी प्रयोग करते हैं, नर्सों के इंजेक्शन में नपुंसकता की दवाई नहीं देखते, सरकार के आदेश को गंभीरता से लेते। ऐसे ही पुजारी, ऐसे ही मठाधीश, ऐसे ही साधु संत स्वयं आएंगे और कहेंगे कि हमारे पास का सोना लीजिए और अर्थव्यवस्था को सही कीजिए। मंदिरों के कोष आदिकाल से राजकोष के खाली होने पर वैकल्पिक रूप में उपलब्ध होते थे। उसका काम ही यही है कि जब समाज को इसकी आवश्यकता हो तो उसके द्वार खोले जाएंगे। मुसलमानों को अपना लाउड स्पीकर देने पर आपत्ति हो जाती है, लेकिन हिंदू कभी भी एक आपात अवस्था में ऐसे सवाल नहीं करता है। लेकिन बात तो मंशा की है। वेणु इरादतन एक खल चरित्र का जीव है। वो ऐसे विचार किसी विशिष्ट उद्देश्य से लाता है। उसका लक्ष्य है नैरेटिव चलाना, प्रपंच बांटना, जहां लोग सोचने लगे सही बात है, मंदिरों के पास इतना सोना है तो वो रखा रखा बेकार ही हो रहा है। एम के वेणु के वचन आज भले ही पुष्पित लगे, लेकिन यह जीव घाघ प्रवृत्ति का और विलक्षण धूर्तता का स्वामी है। इसी कारण से इसकी बातों को उसी शैली और शब्दों में काटना आवश्यक है। नमस्कार।